देखिए, कल शाम को साढ़े पाँच बजे के आसपास बीस पच्चीस पुलिस वाले जहां ज़फरुल इस्लाम साहब रहते हैं अबुल फजल इंक्लेव में, ई ब्लॉक डी ब्लॉक में, उनके घर में अंदर इंटर कर जाते हैं फोर्सली। मेरे पास पौने सात बजे के आसपास फ़ोन आता है, मैं वहाँ पहुँचता हूँ। पहुँचने के बाद वहाँ बीस पच्चीस लोग और इकट्ठे हो जाते हैं और आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि रोज़े का टाइम था और वहीं अफ्तार किया हमने और पुलिस अंदर घुसी हुई थी उनके और उनको ले जाने की कोशिश कर रही थी। दो स्कॉर्पियो लेकर आए थे क्राइम ब्रांच वाले, जो एक उनके गेट पर खड़ी कर रही थी। उससे साफ इंडिकेशन था कि वो उनको बिठा के लेके जाना चाहते थे। मैं रोज़ा वहीं हमने सड़क पे अफ्तारा, अफ्तारने के बाद मैं अंदर इंटर किया। मैंने मैंने देखा कि उनके ड्राइंग रूम में तमाम पुलिस ऑफिसर्स, जो एसीपी यहाँ जगदीश यादव हैं, वो भी मौजूद थे, उनकी प्रेजेंस में उनको घेरे हुए बैठे हुए थे। मैंने जाते ही उनसे एक सवाल किया कि पहले आप, सबसे पहले आप कोरोना का नेगेटिव सर्टिफिकेट दिखाइए मुझे। आपने लॉकडाउन को का, को ब्रेक किया है, आपने आप फोर्सली ने आपने ट्रेस पासिंग की है। आप दुनिया को कानून बताते हैं। बीस पच्चीस लोग किसी के घर में इंटर कर जाते हैं फोर्सली। अगर आपको पॉजिटिव है कोरोना तो आप इनके पूरे घर को पॉजिटिव करने आए हैं। आप पहले दिखाइए, उसके बाद मैं बात करूंगा। इस बात पे उनसे बहुत हॉट टॉक हुई, हम बिल्कुल नहीं दबे। मैंने कहा कि आप मिसयूज़ कर रहे हो क्रैकडाउन उसका, लॉकडाउन का। ये बात जहन में रख लेना कि लॉकडाउन में जिस तरह से तुम अरेस्टिंग कर रहे हो, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट कहता है कि आप जेलों से ज़्यादा से ज़्यादा ज़मानतें दीजिए, कोशिश करिए कि ज़मानतें दीजिए और जिससे कि जेलों में ये कोरोना ना फैले। और आप CAA NRC में जिन लोगों ने प्रोटेस्ट किया था इसके अगेंस्ट थे, आप आप दंगों के नाम पर फोर्सली जेलें भर रहे हैं उनको ले जाके। आप कैसे? मैंने कहा आप मजबूर मत करिएगा हमें कि हम लॉकडाउन को को, को, को तोड़ते हुए सड़कों पर उतर गए। गलतफहमी जहन में निकाल देना, और ऐसा नहीं हो सकता। दूसरी बात, मैंने ये कहा कि आप 160 का नोटिस आपने क्यों नहीं सर्व किया? आप कह रहे हो कि हम इन्वेस्टिगेशन के लिए लेकर जा रहे हैं। इन्वेस्टिगेशन एक पढ़ा लिखा आदमी है, माइनॉरिटी कमीशन का चेयरमैन है, मीडिया से ऑलरेडी जुड़े हुए हैं, तमाम उनके फादर बहुत बड़े स्कॉलर थे, खुद ज़फरुल इस्लाम साहब एक बहुत ही अच्छी फैमिली से, वेल नॉन फैमिली से हिंदुस्तान की ताल्लुक़ रखते हैं। आप उनको बहत्तर साल की उम्र में फोर्सली लेकर जा रहे हो और 160 भी, 160 आईपीसी जिसमें ये इन्वेस्टिगेशन करने के लिए ले जाते हैं और वहाँ अरेस्टिंग कर लेते हैं, वो भी ये कहता है कि सीनियर सिटीजन अगर पहला पैंसठ साल से ऊपर का अगर कोई शख्स है, आप 160 का नोटिस अगर उसको आप सर्व करते हैं तो इन्वेस्टिगेशन उसके घर पर आप करेंगे, आप फोर्सली उसको नहीं लेके जा सकते। और आप, आप तमाम कानून की धज्जियां उड़ा रहे हैं। मैंने और उसके बाद मैं बाहर आया, उसके बाद एसीपी निकला, बालकनी में तमाम लोगों को गालियां फकड़ियां करने लगा, तो और धमकी, मतलब एक बदमाशी के अंदाज में। तो मैंने उसको उसी बदमाशी के अंदाज में, जिस बदमाशी से एसीपी जगदीश यादव पब्लिक को बोला, उसी, उसी बदमाशी के अंदाज में मैंने उसको कहा कि जहन से, दिमाग से निकाल देना, समझे, वो वक्त अब जाने वाला है, लॉकडाउन का एहतराम कर रहे हैं, नहीं तुम्हें अभी हम बता देते, इससे पहले भी हमने तुम्हें बताया, मजबूर मत करो कि फिर हम सड़कों पर उतरें, प्रोटेस्ट करें। वहाँ बहुत बड़ी तादाद में लोग इकट्ठे हो गए और उनको बड़ी मुश्किल हो गई वहाँ से निकलने के लिए। अल्लाह का शुक्र है कि हम, हम देखिए, हम कोई लॉ ब्रेकिंग लोग नहीं हैं। ये कोरोना की आड़ में जिस तरह से स्पेशल सेल ने, क्राइम ब्रांच ने एक आतंक, आतंक काट रखा है, आतंक जिसको कहते हैं, जिसको चाहे सुबह मॉर्निंग में आते हैं उठा के ले जाते हैं, लोग घरों पे होते हैं, रमज़ान का महीना है। आप बताइए कि आप एक प्रोसीजर अपनाइए, फॉलो करिए, इन्वेस्टिगेशन को हम मना नहीं कर रहे। अगर आपने कोई, आपको डाउट्स हैं, आप एक, एक लीगल प्रोसीजर है आपके पास कि आप 160 का नोटिस इशू करिए, इन्वेस्टिगेशन को ज्वाइन करने के लिए बुलाइए। मुझे भी 160 का नोटिस इशू किया था शुरू में, उन्हें क्यों पता था एक पॉलिटिकल आदमी है और ये, ये इस बात पे वो करेगा, इसलिए वो ये देख रहे हैं कि किसको, तो मुझे दो बार किया, मैं दोनों बार गया क्राइम ब्रांच में, चाणक्यपुरी इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन किया, मोबाइल जमा किया, हमने किया कीजिए ऑफिशियली जमा कीजिए हमारा मोबाइल निकालिए, इसमें क्या हमने आप कहाँ मैसेजेस फॉरवर्ड किए हैं दंगे के। आप ये पढ़ा लिखा माइनॉरिटी कमीशन का चेयरमैन बहत्तर साल जिसकी उम्र है, उसके घर में आप बताइए कि पुलिस वालों को क्या नहीं हो रहा कोरोना पॉजिटिव? कितने पुलिस वालों को निकल रहा है? बीस पच्चीस उसके ड्राइंग रूम में घुस जाते, घर में घुस जाते हैं। उसकी फैमिली है, वाइफ है, बेटी है, बेटे हैं। आप तो पूरी फैमिली को आप डिस्टर्ब करने आ गए कोरोना लेकर।
तो जिस तरीके से ये उनकी फेसबुक पोस्ट को बहाना बनाया जा रहा है और एक इतना बड़ा इशू बना दे कि देशद्रोही का मुकदमा दर्ज कर दिया गया, आखिर आपको ऐसा क्या लग रहा है कि ये जो मुसलमानों की आवाज़ उठा रहे हैं और सरकार लगातार उनको दबाई जा रही है?
देखिए, जो भी, जो मुसलमानों की आवाज़ उठा रहे हैं, ख़ास तौर से उनको तो टारगेट कर कर रहे हैं। जो आज की गवर्नमेंट में बैठे हुए लोग हैं, अगर इनके ख़िलाफ़ भी कोई हमारा हिंदू भाई भी आवाज़ उठा रहा, उसको भी ये मेंटली टॉर्चर कर रहे हैं। ये बिल्कुल हिट, हिटलर और मुसोलिनी के नक्शे कदम पर चल रहे हैं। ये rss के लोग हैं। आर ये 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 मोटिवेट हैं हिटलर से। हिटलर की ही पोशाक पहनते हैं ये, वो जो हाफ पैंट पहनते हैं, हिटलर की पोशाक पहनते हैं, जो उसकी आर्मी की पोशाक थी और जो उसका कैडर था, उसी कैडर को लेके ही ये चले हैं। ये ये हिटलर के अंदाज में मुसलमान, और इन्हें पता होना चाहिए कि उनका क्या हशर हुआ आखिर में। मुझे पूरा यकीन है अपने हिंदुस्तान की जनता पर कि ये मज़हब के नाम पर हमारे हिंदू भाई भी बहुत अच्छे हैं इस मुल्क के, और सभी मज़हब के लोग बहुत अच्छे लोग हैं। हाँ, ये कितनी कोशिश कर लें, ये कामयाब नहीं होंगे। ये चाहते हैं कि इस मुल्क में अफरा तफरी का माहौल पैदा करके और हम यहाँ राज करें। मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफ़गानिस्तान में हमारे हिंदू भाइयों पर जुल्म होता है, हम भी उसके ख़िलाफ़ हैं, और बहुत बड़ी तादाद में हिंदू भाई हिंदुस्तान के बोलते हैं, गवर्नमेंट भी बोलती है। तो क्या दूसरे के मुल्क में दखल अंदाजी नहीं है? अगर हिंदुस्तान के माइनॉरिटीज़ के लोग, ख़ास तौर से मुसलमानों के साथ अगर जुल्म होता है, अगर किसी मुस्लिम कंट्री से आवाज़ उठती है और उसको कोई ट्वीट करता है और उसके उसके बारे में बताता है, तो आप उस पर देशद्रोह लगा देंगे। कैसे बनता है देशद्रोह भाई? कैसे बनता है बताइए देशद्रोह? ये एक टेरर बनाना चाहते हैं, ये मुसलमानों को मेंटली टॉर्चर करना चाहते हैं, डिमोरलाइज करना चाहते हैं। ये गलत फहमी में है। ये मैं तो ये कहता हूँ कि हिंदुस्तान का कल्चर, जिसे गंगा जमुनी तहजीब कहते हैं, हिंदू मुस्लिम एकता कहते हैं, हम उसमें यकीन रखते हैं। हम अपने मुल्क के आइन में, अपने मुल्क के कानून में यकीन रखते हैं। हम किसी के वक्ती तौर से धौंस धप्पड़ में आने वाले नहीं हैं। फोर्स का इस्तेमाल करके अगर वो हमें चाहते हैं कि हम डिमोरलाइज हो जाएंगे, हम इस मुल्क के बाशिंदे हैं, इस मुल्क में ही रहना, पैदा हुए हैं, इस मुल्क में ही मरना है, इस मुल्क में ही रहना है। आगे आने वाली जनरेशन भी, ये हमारा मुल्क है, किसी के बाप का मुल्क नहीं है, हमारा भी इतना ही हक है। को
दिल्ली दंगों में जिस तरह bjp के जो नेता थे, कपिल मिश्रा था, अभी तक उस पर कोई भी कार्रवाई
मैंने रात कहा, ये बात कही कि भाई कपिल मिश्रा के घर गए, अनुराग ठाकुर के घर गए, उनके घर क्यों नहीं जाते हो तुम?
अभी तक कोई कार्रवाई नहीं।
कोई कार्रवाई नहीं की। दंगा तो कपिल मिश्रा है जिम्मेदार, पूरा हिंदुस्तान जानता है। धरने पे बैठे लोगों पे पथराव आके किसने करा, दंगा किसने भड़काया, जिम्मेदार तो कपिल मिश्रा है। तो ऐसे ऐसे हालात में ये ये जिस तरह से यहाँ आतंक काट रहे हैं और जिस तरह से अब अब वक्त आ गया है, ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सफूरा को यहाँ से ले गए, शफाउर रहमान को ले गए और ना जाने कितने लोगों को इन्होंने, मीरान हैदर है, है ना, ना जाने कितने बच्चे को यूएपीए लगा दिया। मेरे ऊपर दो फर्जी केस रजिस्टर्ड कर दिए बसेस जलाने के। लेकिन हम तो पॉलिटिकल लोग हैं, हम तो फेस करने के लिए हैं, लेकिन वो बच्चे हैं, वो लोग बच्चे हैं, वो सी NRC के ख़िलाफ़ उनका हक था प्रोटेस्ट करना ही। तो सुप्रीम कोर्ट भी कहा कि जी इनका हक है, ठीक है, रास्ता इन्हें बंद नहीं करना चाहिए, लेकिन इनका हक है प्रोटेस्ट करने का।
जिस तरीके से लॉकडाउन में अभी क्राइम ब्रांच जो है शिव विहार, मुस्तफ़ाबाद, इस तरीके के इलाकों से भी जो है मुस्लिम नौजवानों को उठा रही है और दूसरी तरफ जो CAA NRC का जो ये मामला चल रहा था इस पर भी, तो ये किस तरफ लेकर के जा रहे हैं मुल्क को?
ये देखिए, ये मुल्क को मैं तो ये बात कहता हूँ, सत्तर बहत्तर साल में जो आईएसआई और पाकिस्तान इस मुल्क को जितना नुकसान नहीं पहुँचा पाया था, इन्होंने पाँच छः साल में उससे कई गुना ज़्यादा पहुँचा दिया। आईएसआई और पाकिस्तान आज बहुत खुश है। वो तो ये चाहते थे, क्योंकि एक बहुत बड़ा फिलोसफर थे, उन्होंने ये बात कही है, मेरे जहन से इस टाइम नाम निकला हुआ है, कि किसी भी मुल्क को अगर बर्बाद करना हो तो उस मुल्क को पे एटम बम मारने की ज़रूरत नहीं है। उस मुल्क के लोगों को धर्म के आधार पर, मज़हब के आधार पर आपस में लड़ा दो, वो मुल्क अपना आप तबाह हो जाएगा। तो ये तो bjp rss इस मुल्क को तबाह कर रहे हैं, मुसलमानों को तो तबाह नहीं कर पाएंगे, ये तो गलत फहमी में, लेकिन इस मुल्क को, मईशत को तबाह कर रहे हैं, इस मुल्क के कल्चर को तबाह कर रहे हैं, है ना, इस मुल्क के फ्यूचर को, मुस्तकबिल को, इस मुल्क की जनता के मुस्तकबिल को तहस नहस कर रहे हैं।
मुल्क के अवाम को क्या पैगाम देना चाहेंगे? क्योंकि जिस तरीके से हालात बन रहे हैं,
देखिए, हमें मुल्क का आवाम को मुझे पैगाम देने की ज़रूरत नहीं है। इस मुल्क का आवाम चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, क्रिश्चियन हो, पारसी हो, इस मुल्क का हर शख्स जो है आपसी भाईचारे में यकीन रखता है, एक दूसरे के मज़हबों का एहतराम करता है। चंद लोग हर मज़हब में गलत हो सकते हैं, मैं इस बात की गारंटी नहीं ले रहा कि सारे मुसलमान हंड्रेड परसेंट सही हैं या हंड्रेड परसेंट हिंदू सही हैं। हर मुल्क में इस तरह के अनासिर होते हैं, वह हर हर मज़हब के लोगों में जो इस तरह का इंतशार, ये उनका इस्तेमाल कर रहे हैं।
ये उन लोगों का इस्तेमाल करके इस मुल्क में अफरा तफरी, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ द किसी भी रिलीजन के लोगों सब भाईचारा बना के रखना चाहते हैं, इस मुल्क को तरक्की याफ्ता होके हो, देखना चाहते हैं और इस मुल्क को बहुत आगे लेके जाते हुए वो देखना चाहते हैं। तो मुझे पूरा यकीन है कि मुझे पैगाम देने की ज़रूरत नहीं है। मुल्क का आवाम बहुत जागरूक है, बहुत समझदार है। पार्लियामेंट में इतनी बड़ी तादाद में हिंदू भाई हमारे मुसलमानों के हुकूक की लड़ाई लड़ते हैं, असेंबलीज में लड़ते हैं। ऐसा नहीं है कि मुसलमान ही सिर्फ मुसलमान की लड़ाई लड़ता है। सी NRC पे जब लगा हमारे बहुत बड़ी तादाद में हिंदू भाइयों को कि नहीं ये गलत बात है, धर्म के आधार पर ये चीज़ किया जा रहा है, तो वो भी हमारे साथ शरीक थे और वो हमारे साथ जुड़े हुए थे धरने प्रदर्शनों में। ऐसा नहीं है कि सिर्फ मुसलमानों ने उसका अपोज किया था, बहुत बड़ी तादाद में हमारे सिख भाई थे, हिंदू भाई थे जो हमारे साथ सड़कों पर थे। तो पैगाम हमें देने की ज़रूरत नहीं है। इस मुल्क का सभी आम जन, आम नागरिक बहुत जागरूक है और देखिए ये बहुत ज़्यादा आप कामयाब नहीं होंगे, इनके पास कुछ और है नहीं। इन्होंने इस मुल्क को सैकड़ों साल पीछे ले गए, सब मुल्क को तहस नहस कर दिया। चंद गुजराती लोगों के हाथों में मुल्क की बागडोर है, है ना, और सारा फाइनेंशियल सेटअप उनके हाथ में है, सारी इंडस्ट्रीज़ उनके हाथ में है। मुझे लगता है जनता ज़रूर सड़कों पर आएगी और इनको सबक सिखाएगी।